सर्दसार कुंडली आपने देखा होगा कि जब कहीं कोई सप्प निकलता है सप्प को बाद मैं सर्प बोलते हैं सप्प निकलता है सर्प निकलता है स्नेक निकलता है और वो गोल गोल घूम के अपने फन को उपर उठाता है तो क्या कहते हैं देखो कैसा कुंडली मार के बैठा हुआ साप है देखो यह जो सर्प है यह कितना कुंडली मार के बैठा हुआ है इसने तो कुंडली मारी हुई है यानि वो गोल-गोल जो चक्र बना के बैटता है उसको कुंडली बोलते है तो कुंडली जो सब्द है वो पाली का सब्द है पुरानी भासा का सब्द है हिंदी का आज की डेट में उसको हिंदी क्या क्या सकते है कुंडली का मतलग है इसको बाद में सप से या सर्प से सरपीलाकार भी बोलते है यानि कि कुंडली मार के सर्फ बैठा हुआ है और चुकि सर्फ से सपसे लोग ज़ादा डरते हैं इसलिए उसका दूसर नाम भी सरफिलाकार पड़ गया यानि कि साप की तरह गोलगोल घुमा हुआ सरफिलाकार कानों में जो पैंडले हैं उसको कुंडल बोलते हैं यानि कुंडल जो कानों में पैने हैं वो कुंडल होगे वो रिंग होते हैं यानि कि वो घेरा होते हैं जो कानों में पैने जाते हैं जिसको बाली भी बोलते हैं बाली इसलिए बोलते हैं क्योंकि राजा बाली को जब मारा गया था तो उसके याद में और अपना सासन बापस लेने के लिए माओं ने अपने बच्चों को कसं दलाई कि तुम ये जो कुंडली है यानि के जो कुंडल है इसको पहनोगे और इसको हमेसा याद रखोगे कि ये राज तुमारा है ये सासन तुम्हें ये अपना सासन बापस लेना है इसलिए राजा बली की कसं खिलाते थे और कुंडली का नाम ही कुंडल का नाम ही बली पढ़ गया बाली पढ़ गया तो बाली नाम इसको वहाँ से दिया गया मगर यहाँ जो बात कर रहे हैं हम कुंडल केसा बोलते हैं कुंडल केसा एक बार पाली की गाथा में आया भी है और सबसे जाता जो important है वो है जनम कुंडली यानि कि जनम की कुंडली बनाना अब जनम की कुंडली क्या होता है इसको बोलते है जात कुंडली या जाती कुंडली क्योंकि जनम को पाली के अंदर जात या जाती बुला जाता है तो इसको हम बोलेंगे जाती कुंडली अब जाती कुंडली सबसे पहले आप जो सिद्धत गौतम है यानि की भग्रवान गौतम है उनकी समझे उनकी जाती कुंडली को जब बनाने के लिए जो इसी आए वेग्यानिक आए इसी को वेग्यानिक बोलते हैं और जो वहाँ पे आए थे वो आए थे काले रिसी आए थे काले रिसी का मतलब है जो यहां भारत के ही मून लिवाची रहे होंगे काले तो उन काले रिसी को उनोंने बताया देखके कि बड़े-बड़े जो लक्षन है इसके सरीर पर, बॉडी पर, बच्चे के उन्होंने सारे देखे ऐसे characteristics से उनकी body में थे जिससे वो perfect man जो एक अच्छा स्वस्ते बच्चा होता है जो आगे जागे एक perfect man बनेगा उसके उनोंने वो अपने ज्यान से अपनी जानकारी से वो बताए तो उनकी पहली कुंडली बनाई और भग्नमान गुद्ध की पहली जाती कुंडली बनी तो जाती कुंडली बनाने का जो सिस्टम है वो बॉद्धो का सिस्टम है वो बुद्धिष्टो का सिस्टम है वो धमीको का सिस्टम है जो बच्चे को देखके और जो इसके सरीर विज्ञान के लोग होते थे और जो मनों विज्ञान के लोग होते थे वो देख के बताते थे कि इसका सरीर, इसका खांदान इसका पालंग पोशन जैसा आसपास का वातरवन से होगा जैसी जलवाई हुए जैसा ये बच्चा पैदा हुआ है उसके हिसाब से और जितनी इसकी ग्रोथ हो रही है उसके हिसाब से इसका सरीर कैसा रहेगा इसका मन कैसा रहेगा और यह आगे कैसे काम करेगा तब यह कहावत बनी कि पूत के पाम पालने में दिखाई दी जाते हैं उन्हें लक्षणों के आधार पे लक्षण बदलते रहते हैं क्योंकि जरूरी नहीं है कि जिसने पहले लक्षण बताये हैं वो ना बदले वहवार से, सुभाव से, परस्तिती से, कोई natural calamity हो जाए, कोई आपदा आ जाए, कहीं कुछ चीज ना ना मिले तो वो लक्षर बदलते रहते हैं, यह प्राकरतिक नियम है तो जो कुंडली, जाती कुंडली बनाने का, यानि जात कुंडली बनाने का जो सिस्टम है वो धम्मिक सिस्टम है, वो बौधो का सिस्टम है, वो प्राशिन काल से है और यह साइंटिफिक वे में है इसको आप मन गणनत नहीं बता सकते आपको पहले बच्चे को पूरा चेक करना पड़ेगा आज की डेट में तो और भी ज़्यादा आसान है आप अपने बच्चे का बिलट का सैंपल अपनी लेबरटरी में दे दीजिए और लेबरटरी से साथ टेस्ट करा लिजिए आपको लेबरटरी में टेस्ट करके बता देंगे कि आपके बच्चे का आगे चलके यह यह डेसीज होंगी इसमें यह जर्म्स हैं यह नहीं हैं यह कमजोरी है इतना अक्सिजन है इतना कैल्सेम है इतना यह है इतनी इसकी growth है 6 मनी तक वो उसको तोलेंगे तोल के बता देंगे कि आपके बच्चे की ये growth है इसको ये खलाना है वो खलाना है scientific जन्रम कुडली आज की डेट में बन जाती है और अब तो ऐसे computer ऐसी machine भी आगी है जो आपकी cell से देखे आपके DNA से देखे DNA को देखे बता सकते हैं कि अब आप कैसे आगे होने वाले हैं और इससे भी बड़ी बात ये है कि बच्चा पैदा तब होगा जब पहले उसकी जन्रम कुडली त्यार हो जाएगी यानि कि जो जाती कुडली है पहले वो बनाई जाएगी DNA बनाया जाएगा फिर बच्चा पैदा किया जाएगा हम उस स्टेज में आ गए हैं कि बच्चा बाद में पैदा होगा पहले उसकी जाती कुडली यानि उसके करेक्टरेस्टिक्स पहले उसमें लिखे जाएगे उसका DNA बनाया जाएगा फिर वो बच्चा पैदा होगा ये सारी science है और बुद्ध तो सारे सारे science से जाने जाते हैं इसलिए आप अपनी जाती कुंडली बनवाईए जो जाती कुंडली है डॉक्टर से बनवाईए साइंटिस से बनवाईए वेग्यानिक से बनवाईए अपना blood sample दीजिए वो आपको बताएगा कि आपको कोई भवि जा उसकी त्यारी परेसे की जा सकती है ये modern science है जो भगवान बुद्ध के समय जीवित थी और भगवान बुद्ध के समय बहुत जादा चलती थी बाद में इसको लोग भूल गए और इदरदर की बाते हैं जाती कुंडली के नाप बनाने लगे अक्छर जोडने से या गु खègु हम दो जो कि 펜्ट बनाने लाद जाता शीया है ऐा साथे हैं जो पालड हैं जाता स्करादी खफ़ पर टैय समय जाता स्कते हैं जासर shellakiser, जासर वासे हैं जाओ उल्गे बाष टुदंज आञा बहां जाता सकते हैं झाल झाल